दोस्तों मुझे काफ़ी सारे मैसेजेस आ रहे थे कि अब काफ़ी सारे CSP point से या फिर किसी भी प्रकार की उन्होंने रिटेल आईडी लेकर के रखी है किसी भी कंपनी की, तो वह AEPS के माध्यम से अपने कस्टमर का पैसा विड्रॉ नहीं कर पा रहे हैं। देखिए रीजन यह है कि आप लोग जिस किसी भी एप्लीकेशन को या फिर सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करते हैं, तो आप अगर मोबाइल पर इस्तेमाल करते हो तो आपको अपने एप्लीकेशन को अपडेट करने की आवश्यकता है, क्योंकि NPCI की नई गाइडलाइंस के अनुसार अब जो भी रिटेलर आईडी है, अब रिटेल आईडी जिस किसी व्यक्ति के नाम की है और आप अगर यदि किसी भी कस्टमर का पैसा विड्रॉ करते हैं तो जैसे ही आप पैसा विड्रॉ करते हैं तो फर्स्ट लाइट जो जलती है फिंगरप्रिंट मशीन में, यहाँ पर रिटेलर की फिंगरप्रिंट फर्स्ट टाइम पर लगेगी, यानी 2FA यहाँ पर पहले रिटेलर का लगेगा, उसके बाद में कस्टमर का लगेगा। यानी कि अब आप जितने बार भी अपने कस्टमर का पैसा विथड्रॉ करेंगे तो आपको पहले अपने फिंगरप्रिंट लगाने होंगे, उसके बाद में कस्टमर का फिंगरप्रिंट लगवाना होगा, तभी आप उस कस्टमर का पैसा उसके बैंक से विड्रॉ कर पाएंगे AEPS service के माध्यम से। काफी सारे लोग ऐसा किया करते थे अभी, और मैं भी ऐसा ही किया करता था। मेरी शॉप में जो भी बंदे हैं यानी कि जो ऑपरेट करते हैं, तो मैं पहला फिंगर जो एक्टिवेट करना होता है 2FA का, मैं फर्स्ट टाइम अपने फिंगरप्रिंट से उसे लॉग इन कर दिया करता था, एक्टिवेट कर दिया करता था। उसके बाद पूरे दिन भर के जितने भी ट्रांजेक्शन होते थे मेरी शॉप के बंदे उसे ट्रांजेक्शन कंप्लीट कर लिया करते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब मेरे नाम पे अगर यदि आईडी है तो मुझे ही पैसे निकालने होंगे, हर ट्रांजेक्शन में पहले मेरा फिंगर लगेगा, उसके बाद में उस कस्टमर का फिंगरप्रिंट लगेगा। तो यह स्थिति NPCI ने अब लागू कर दिया है। अब ऐसा क्यों किया गया है? देखिए काफी सारे फ्रॉड हो रहे थे अभी इंडिया में, बहुत ज्यादा फ्रॉड होने लगे थे। काफी सारी कंपनी में बहुत सारे रिटेलर ऐसे फेक ऐड हो गए थे जो भी फ्रॉड के जरिए ऐड हुए थे। अक्सर फ्रॉड क्या करते हैं, किसी दूसरे के डॉक्यूमेंट्स को अपना बता करके रिटेल आईडी ले लेते हैं और किसी भी अनजान व्यक्ति के साथ में फिंगरप्रिंट यानी कि AEPS withdraw के माध्यम से फ्रॉड कर दिया करते हैं। इन्हीं सब चीजों को रोकने के लिए NPCI ने इस पॉलिसी को जारी किया, जिसके अंतर्गत अब जिस किसी के भी डॉक्यूमेंट्स के माध्यम से उसे रिटेल आईडी दी गई है AEPS service चलाने के लिए, तो सबसे पहले उसी व्यक्ति के ही फिंगरप्रिंट लगेंगे, उसके बाद में ही कस्टमर के फिंगरप्रिंट लगेंगे। अब ऐसे में ऑनलाइन फ्रॉड काफी ज्यादा कम हो जाएंगे, क्योंकि अब जितने भी फ्रॉड्स थे जिन्होंने दूसरों के नाम पर एक रिटेल आईडी ले रखी थी, अब अगर यदि वह किसी के भी फिंगरप्रिंट लगाकर पैसा निकालना चाहेंगे तो सबसे पहले जिसके डॉक्यूमेंट्स लगाए गए हैं उस व्यक्ति के पहले फिंगरप्रिंट लगेंगे, उसके बाद में कस्टमर के फिंगरप्रिंट लगेंगे। ऐसा होने से अब फ्रॉड भी पैसे नहीं निकाल पाएंगे। तो I hope कि आपको पूरी जानकारी समझ में आ गई होगी, और जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें, फॉलो करें इसी प्रकार की और भी अन्य लेटेस्ट अपडेट और जानकारी के लिए। तो मैं था Imran Khan digital Samadhan YouTube channel से। तो मिलते हैं अगले किसी वीडियोज में, मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम।